CSIR NET के क्रैश कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं 9013902981। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल बटन के साथ में, क्योंकि हम लोग काफ़ी सारे वीडियोस पोस्ट करने वाले हैं CSIR NET, DBT, ICMR जैसे दूसरे एग्जाम्स के लिए। bet 2022 का सॉल्यूशन के पार्ट 3 की बात कर रहे हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर है 685, protein A used for the purification of IgG is isolated from. इसमें माइक्रोब्स के नाम दे रखे हैं जहाँ से इसकी आइसोलेशन की बात कर रखी है। देखो भाई, कई तरह के प्रोटीन होते हैं जिन्हें हम लोग एंटीबॉडीज़ आइसोलेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, खासतौर से इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। इनमें है protein A, protein G, protein L और उसके कई सारे कॉम्बिनेशन, जिसमें प्रोटीन ए खास तौर से वो स्टेफाइलोकोकस ऑरियस से आइसोलेट किया जाता है और इसमें आईजीजी बाइंडिंग डोमेन होते हैं कुल मिला के 5, जबकि प्रोटीन जी जो है वो स्ट्रेप्टोकोकस अगेन स्पीशीज से निकाला जाता है, लेकिन इसमें 3 आईजीजी बाइंडिंग डोमेन होते हैं। देखिए एंटीबॉडी में अगर आपको याद होगा तो डायग्राम में हम बात करते हैं कि एंटीबॉडी में एक पार्ट है एफएबी, एफएबी जिसमें variable region of the light chain, variable region of the heavy chain और फिर उनके एक एक कॉन्स्टेंट डोमेन भी होते हैं। सिमिलरली जो नीचे वाला पार्ट है उसे बोलते हैं हम एफसी पार्ट, जो कि ग्लाइकोसाइलेटेड भी होता है एंटीबॉडी का। और काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो इसी से एफिनिटी दिखाती हैं। Indeed protein A, protein G और इसके डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ये एफसी पार्ट को पहचानते हैं। तो सेम मायने में ये एंटीबॉडी को पकड़ने का एक तरीका है। और ऐसे ही प्रोटीन एल जो है वो वेरिएबल पार्ट खासतौर से कप्पा चैन का उसको पहचानता है। तो ये इस तरह के काफ़ी सारे प्रोटीन्स पाए जाते हैं जो हम लोग बायोटेक में भी इस्तेमाल करते हैं प्योरीफिकेशन के मामले में। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर है स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, आईडी है 2737। अब है question number 659, arrange the following chemical bonds interaction in the order of their arrangement in vacuum. अब यहाँ जब हमने क्वेश्चन पढ़ा तो हमें ये बात ध्यान देना था कि वैक्यूम की बात कर रहे हैं, नॉर्मल बायोलॉजिकल सिस्टम की बात नहीं कर रहे होते। जब हम इन बॉन्ड्स को देखते हैं पानी में या सेल के अंदर तो कहानी कुछ और है, लेकिन अगर मैं इन्हें वैक्यूम में देखूं तो फिर बात कुछ और है। जैसे अगर मैं कोवेलेंट बॉन्ड्स की बात करूं तो वैक्यूम में भी और पानी में भी दोनों की स्ट्रेंथ एक समान है, लेकिन जब मैं नॉन कोवेलेंट बॉन्ड पे आता हूं तो देखिए आयोनिक बॉन्ड वैक्यूम में तो दिखा रहा है 80, लेकिन अगर मैं पानी की बात करूं तो पानी बड़ा कमजोर है, केवल 3। सिमिलरली जब हम हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करते हैं तो 4 और 1, वंडरवाल अट्रैक्शन की बात करें तो ये सेम रहता है।
तो आयनिक बॉन्ड लगभग कोवलेंट बॉन्ड जितने ही स्ट्रॉन्ग है। और अगर तुम्हें याद भी नहीं है भाई ये वैक्यूम वाली कहानी में मत भी जाओ, तो तुमने देखा ना नमक का जो पत्थर होता है, नमक का पत्थर टिपिकल पत्थर की तरह होता है। कभी सोचा आपने कि वो पानी में आराम से बिना कुछ करे घुल जाएगा? तो वाटर के अंदर बॉन्ड्स की स्ट्रेंथ खास तौर से नॉन कोवलेंट ही कुछ और होती है, और कोवलेंट बॉन्ड जनरली चाहे पानी हो या ना हो एक समान रहते हैं। तो क्वेश्चन यही पूछ रखा था कि स्ट्रेंथ किसकी ज़्यादा है वैक्यूम में। तो वैक्यूम में आप इसी ऑर्डर को फॉलो कर लीजिए कि कोवलेंट बॉन्ड सबसे स्ट्रॉन्ग है, फिर आयनिक बॉन्ड, फिर हाइड्रोजन और फिर है वंडरवाल इंटरेक्शन। और इसी को लेकर के हमारा जो आंसर है covalent bond, ionic bond, hydrogen bond और वंडरवाल अट्रैक्शन। तो 2633 क्वेश्चन आईडी ये है जो करेक्ट आंसर है। अब आती बात क्वेश्चन नंबर 739 की। एक प्रोटीन सीक्वेंस है हमारे पास जिसमें लगभग 20 कंसेक्यूटिव हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड्स हैं, followed by few hydrophilic residues, and this pattern repeat itself 5 to 7 times. तो मैं याद है एक हम लोग डायग्राम देखते हैं जिसे हम हाइड्रोपैथी इंडेक्स कहते हैं। हम कहते हैं कि भाई उसमें अगर प्रोटीन की सीक्वेंस को हम देखें तो हाइड्रोफोबिक रीजन में कितनी सीक्वेंस पड़ रही है, हाइड्रोफिलिक रीजन में कितनी सीक्वेंस पड़ रही है, उसके बेस पर हम ट्रांस मेम्ब्रेन सेगमेंट्स की बात कर सकते हैं। यानी जब आपके पास 20 के आसपास हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड के स्ट्रेच हैं तो हम बात करें कि ये एक ऐसा प्रोटीन है जो मेम्ब्रेन में लगा हुआ है और मल्टीपास है। जितनी बार भी वो हाइड्रोफोबिक सेगमेंट्स दिखाई दे रहे हैं ये वो हैं जो ट्रांस मेम्ब्रेन पार्ट रहे होंगे। तो which kind of protein is described here? तो सिक्रेटरी प्रोटीन में हाइड्रोफोबिक रेसिड्यूज इतने लंबे लंबे इतने सारे नहीं होते, ये एक ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है। ऑप्शन नंबर 2954 है इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 735 बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है इसका। Commercial production of citric acid is done by fermentation. जब भी कभी आप बायो प्रोसेस पढ़ोगे और आप पढ़ोगे कि भाई कौन सा केमिकल कौन से ऑर्गेनिज्म से बनता है, तो सबसे स्टार्टिंग के टेबल्स में आपको मिल जाएगा कि एस्परजिलस नाइजर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग सिट्रिक एसिड प्रोड्यूस करने के लिए। ऑप्शन आईडी है 2937। क्वेश्चन नंबर 698 अगेन एक और स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है। 1 centimorgan is defined as the genetic distance between the two loci with a statistically correlation recombination frequency of. भाई आप लोगों ने di hybrid cross, tri hybrid cross पढ़े और आपने रिकम्बिनेशन फ्रीक्वेंसीज निकाली। उन फ्रीक्वेंसीज का इस्तेमाल करके आपने बताया कि भाई ए का डिस्टेंस मैप यूनिट में बी से कितनी दूर है और फिर सी से कितनी दूर है। आप कहते हैं कि मान लीजिए ये है 30 सेंटीमोर्गन और ये है 15 सेंटीमोर्गन, कुछ याद आया? तो हम लोग ये बताते थे कि जो फ्रीक्वेंसी है ये फ्रीक्वेंसी 30% होती है, बस परसेंट की जगह पर सीएम लगा दो, और यहाँ पर सीएम का मतलब सेंटीमोर्गन है, सेंटीमीटर नहीं है, ठीक है। तो यही क्वेश्चन तो पूछा गया था कि अगर आपको एक सेंटीमोर्गन दे रखा है तो उसका मतलब क्या है रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी के मामले में, तो ये है 1%। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर है 2791। Question number 633, Given the molecular structure of glucose, the molecular formula and molecular weight of the maltose will be. देखिए यहाँ पे इन्होंने हमें डायग्राम दे दिया। हम जानते हैं कि C six H twelve O six ये एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल का डायग्राम होता है। अब पूछा है इन्होंने माल्टोज, और माल्टोज में क्या होता है? माल्टोज में एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल अपने जैसे एक और मॉलिक्यूल से जुड़ता है, और जब कभी ये बॉन्ड बन रहा होगा तो इस बॉन्ड को बनाने के चक्कर में एक वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल आता है। तो जो टोटल आपके पास सब कुछ मिल रहा है वो इसका डबल नहीं है। जस्ट ऐसा नहीं है कि दो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल जोड़ दिए और माल्टोज बन गया तो इसका मतलब कार्बन के 12 हो गए, हाइड्रोजन के 24 हो गए, ऑक्सीजन के 12 हो गए, ऐसा नहीं है। ये वाटर के मॉलिक्यूल को आपको रिड्यूस करना पड़ेगा। वाटर का मॉलिक्यूल जिसका मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो है 18 डाल्टन का। तो अब ये बात ध्यान रखनी है हमें, हमें ये 18 डाल्टन वजन में से भी घटाना है और प्लस वाटर का मॉलिक्यूल घटाना है। तो अगर हम वाटर के मॉलिक्यूल घटा देंगे तो ये बन जाएगा मेरा सी बारह, कार्बन तो उतने के उतने रहेंगे, हाइड्रोजन में से मुझे दो हाइड्रोजन गायब करने हैं तो 22 बचे, ऑक्सीजन में से एक गायब करना है तो ये 11 बचा। तो C twelve H twenty four H twenty two और ओ ग्यारह हमें देखना है। ये मेरे पास दो ऑप्शन में रखा हुआ है। तो जब हम लोग एक की बात करते हैं कि भाई एक में कितना है, तो अब आपको वजन भी याद रखना चाहिए। जैसे अगर ग्लूकोज के मॉलिक्यूल की बात करूं तो उसमें कार्बन के हैं 12, तो 12 मल्टीप्लाई बाय 6 ये टोटल कार्बन का वजन हो गया, 12 मल्टीप्लाई बाय 1 और 6 मल्टीप्लाई बाय 18, तो इन सबको आप जोड़ोगे तो ये 180 निकल करके आएगा। दो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल जोड़ोगे तो 180 प्लस 180 इज इक्वल टू 360। लेकिन अगेन क्योंकि एक पानी का मॉलिक्यूल बाहर निकालना है, उसका 18 गायब भी करना है, तो 342 डाल्टन्स ये है इसका करेक्ट आंसर 2531 क्वेश्चन की ID. Question number 629, how many chiral centres are there in each of these two molecules? तो देखिए जब कभी कार्बन 4 अलग-अलग बॉन्ड के द्वारा सेटिस्फाइड हो, ए बी सी डी, तब आप उस कार्बन को बोलते हो कि ये कार्बन कायरल है। अब यहाँ पर जो मुझे मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं इसमें देखिए जहां जहां डबल बॉन्ड है वहां उसका मतलब है कि कार्बन, एक ही कार्बन दो बॉन्ड एक ऑक्सीजन पे खर्च कर रहा है, तो कायरलिटी खत्म हो गई वहां पर। तो आप इन इनको तो गायब करते जाओ पहले ही, तो यहाँ पे ये सब गायब हो गए। अब ये जो बीच वाली जगह है, जब कभी आपके सामने कोई स्ट्रक्चर ऐसा दे रखा हो तो उसका मतलब है कार्बन, यहाँ भी हाइड्रोजन और यहाँ भी हाइड्रोजन। तो इस तरह के जो कोने वाले पार्ट्स हैं आप कहोगे वो भी कायरलिटी वहाँ नहीं है, क्योंकि एक कार्बन के पास दो सेम टाइप के एटम लगे हुए हैं, हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन। तो ये भी गया। तो इस केस में केवल एक, एक ये कार्बन है पहले वाले मॉलिक्यूल के अंदर जो कि कायरलिटी शो करता है। अब दूसरे वाले मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो जहाँ जहाँ मेरे पास डबल बॉन्ड ओ हुआ वो तो गया, हम उनको पहले अलग कर देते हैं, ये कार्बन काउंट नहीं हो रहे। अब यहाँ पर जो एक कार्बन है, इस कार्बन के पास एक तरफ ये मॉलिक्यूल हो गया, एक तरफ ये, एक तरफ ये और एक तरफ हाइड्रोजन, तो एक कार्बन तो ये हुआ। फिर दूसरा सेम इसी प्रिंसिपल से ये नेक्स्ट वाला कार्बन भी कायरल दिखाई दे रहा है मुझे। तो इसमें एक कार्बन और इसमें दो कार्बन, दो कायरल सेंटर्स अवेलेबल हैं सेकंड मॉलिक्यूल्स के अंदर। तो इसका आंसर है वन एंड टू, ऑप्शन की आईडी है two five one four. I hope इन क्वेश्चनों से आपको चीज़ों को समझने में और आसानी मिलेगी। आई फ्लाई को ज्वाइन करने के लिए मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं 9013902981। चलिए वेट कीजिएगा और आने वाले वीडियोज़ का। Thank you.